Hello friends, welcome to all of you. सभी का एक बार फिर से स्वागत है G1 Education के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। और हम आज बात करने वाले हैं राजस्थान की काफ़ी बड़ी भर्ती के बारे में। राजस्थान की काफ़ी बड़ी भर्ती ये रहने वाली है और सबसे बड़ी बात ये रहने वाली कि इसके अंदर जो क्वालिफिकेशन मांगी है, क्वालिफिकेशन जो मांगी है यहाँ पर वो काफ़ी कम मांगी गई है। यानी कि ना तो इसमें डिग्री की ज़रूरत है, ना ही इसमें डिप्लोमा की ज़रूरत है। बिना डिग्री और बिना डिप्लोमा के ये वैकेंसी रहने वाली है। केवल टेंथ पास, दसवीं पास कैंडिडेट इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। यानी सभी को यहाँ पर इक्वलिटी देते हुए केवल दसवीं पास की ये वैकेंसी है। टेंथ क्वालिफिकेशन यहाँ पर मांगी गई है। अब टेंथ क्वालिफिकेशन कैंडिडेट को यहाँ पर रिक्रूटमेंट जारी किया है तो काफ़ी अच्छी पोस्ट यहाँ पर है और काफ़ी बड़ी भर्ती यहाँ पर है। और आगे अपन बात करेंगे इसके लिए कंप्लीट डिटेल से, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। जो भी कैंडिडेट वीडियो में विजिट कर रहा है वो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करेगा, और जो भी चैनल पर पहली बार विजिट कर रहा है वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा, ताकि इसी तरीके से कंटिन्यू आपको अपडेट मिलती रहे। चलेगा, बात करते अपन इसका स्टार्टिंग से। देखिएगा यहाँ पर भर्ती है पशु परिचर की। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर से ये नोटिफिकेशन है जो कि छह तारीख को ही यहाँ पर रिलीज हो गया था। क्रमांक आप देख सकते हैं। देखिएगा पशु परिचर की अगर अपन बात करें, पशु परिचर की अगर अपन बात करते हैं तो देखिएगा ये पोस्ट का नाम है। अब ये पोस्ट है, जो पोस्ट है वो आखिर कहाँ पर रहने वाली, यानी जो पशु परिचर है, animal attendant है, इसकी पोस्टिंग कहाँ पर होने वाली है और इसके बाद ये कार्य क्या करेगा, यानी पशु परिचर जो लगाए जाएंगे वो कहाँ पर कार्य करेंगे और उसके बाद कितने घंटे ये काम करेंगे, कितने समय तक ये काम करेंगे और इनके ऊपर जो है इंचार्ज कौन रहेगा और किसके अंडर इनको काम करना होगा, किसकी हेल्प इनको करवानी होगी और क्या-क्या काम इनको करना होगा। कंप्लीट बात अपन इस वीडियो के अंदर करेंगे, कंप्लीट जानकारी इस वीडियो के अंदर अपन लेंगे कि क्या करेगा, क्या नहीं करेगा, किसके अंदर काम करना है, कहां पर इसकी पोस्टिंग होगी, कब तक इसकी पोस्टिंग होगी, कैसे फॉर्म आप इसका अंदर भरोगे, किस तरीके से तैयारी करोगे, क्या सिलेबस रहने वाला है, कहां से पढ़ना है, कौन सी बुक्स पढ़नी है, कौन सी सबसे अच्छी बुक इससे रिलेटेड होगी, वो सारी बात अपन इस वीडियो के अंदर करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखेगा। बात कर रहे हैं अपन पशु परिचर की, animal attendant की। जो भी कैंडिडेट जुड़ चुके हैं एक बार से लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। देखिएगा पशु परिचर की अपन बात कर रहे हैं, animal attendant की बात अपन कर रहे हैं। सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं इसके पदों की कि कितनी पोस्ट इसके रहने वाले। देखिएगा।
इसके पशु परिचर की जो पद नाम है, इसकी पोस्ट है देखिएगा नॉन टीएसपी एरिया के अंदर, नॉन टीएसपी एरिया के अंदर पांच हजार दो सौ इक्यासी, पांच हजार दो सौ इक्यासी पोस्ट है। और टीएसपी एरिया की जो पोस्ट है वो छह सौ तिरपन है। टोटल पोस्ट यहाँ पर है पांच हजार नौ सौ चौंतीस पोस्ट यहाँ पर रहने वाली है, जो कि काफी बड़ी संख्या है वैकेंसी, काफी बड़ी संख्या में ये वैकेंसी है। अब देखिएगा आगे अपन बात करते हैं तो ये जो वैकेंसी है इसका एप्लीकेशन फॉर्म आपको भरना है ऑनलाइन। कौन से सर? ऑनलाइन मोड से आपको इसका एप्लीकेशन फॉर्म भरना है। कैसे भरना है, आवेदन प्रक्रिया यहाँ पर दे रखी है। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपको भरना है। और बेसिकली आपने सुना है, आपको पता होगा एसएसओ आईडी, जो एसएसओ आईडी है उसी से आपका इसका फॉर्म भरना होगा। इसके अंदर आपको ओटीआर होगा, यानी वन टाइम रजिस्ट्रेशन इसका आपको करना होगा। उसके अलावा आप वेबसाइट भी देख सकते हैं, इस वेबसाइट पर जाकर भी इसका फॉर्म आप भर सकते हैं। केवल इसमें वन टाइम रजिस्ट्रेशन होगा, ओटीआर होगा, उसके बाद इसका कंप्लीट फॉर्म आपको रजिस्टर करना होगा। लिखा हुआ है एसएसओ आईडी के माध्यम से आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। तो इसी के जरिए सब कुछ होगा। यहाँ पर पूरा देखिएगा, पूरा पढ़ लीजिएगा। यहाँ पर इसमें टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, क्योंकि मेन बात अपने पास ये कि इसकी तैयारी हम कैसे करेंगे, कहाँ से पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, क्या नहीं पढ़ना है, किस लेवल का आपको पढ़ना है, वो सारी बात अपन इस वीडियो के अंदर करेंगे। कौन सी बुक्स आपको पढ़नी है देखिएगा। तो सारी चीजें यहाँ पर हैं। एसएसओ आईडी पर जाकर आपको यहाँ पर फॉर्म भरना है, कंप्लीट देख लीजिएगा। इस तरीके से आप पढ़ लीजिएगा। पीडीएफ आपको ऑलरेडी मिल गया होगा टेलीग्राम चैनल पर। इस तरीके से एक बार पंजीयन आपका होगा यहाँ पर। यहाँ पर अपन बात कर लेते हैं इसका एग्जाम फॉर्म की, यानी जो एप्लीकेशन फॉर्म आप अप्लाई करोगे उसके अंदर फीस क्या रहेगी सर। तो फीस यहाँ पर देखेगा, सामान्य वर्ग, क्रीमीलेयर श्रेणी के अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग के आवेदन रहेगा छह सौ रुपए। यानी जनरली अपन अगर बात करें तो जनरल और ओबीसी, जनरल और ओबीसी कैंडिडेट जो है, यूआर कैंडिडेट जो है, उसके अंदर फीस जो रहेगी वो सिक्स हंड्रेड रुपीज रहेगी मात्र। उसके बाद अगर अपन बात करें एससी एसटी की बात, एससी एसटी की बात करें तो चार सौ रुपये यहाँ पर रहेगी। और उसके अलावा जितने भी दिव्यांगजन हैं उनके लिए भी चार सौ रुपये। यानी जनरल सीधी सी बात अपन कहें तो जितने भी जनरल या फिर यूआर कैंडिडेट हैं और ओबीसी कैंडिडेट हैं उनके लिए फीस रहेगी सर छह सौ रुपये मात्र। और एससी एसटी, एससी एसटी कैंडिडेट और जो दिव्यांगजन हैं उनके लिए फीस रहेगी चार सौ रुपये मात्र। ये फीस आपकी रहेगी, ये आपको ध्यान रखना है और फॉर्म जल्दी से जल्दी भरना है। देखिएगा यहाँ पर जो टीएसपी नॉन टीएसपी एरिया के जो पोस्ट हैं डिवाइडेड हैं वो आप इजीली यहाँ पर देख सकते हैं। सामान्य, अनुसूचित जनजाति, जाति, पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर और बारह जिले के शहरिया जो जनजाति हैं उनके लिए सबकी अलग अलग पोस्ट है। आप पूरा अच्छे तरीके से देखिएगा, आपको पूरा समझ में आ जाएगा। मैं आगे बढ़ रहा हूं क्योंकि अपने को मेन बात करनी है इसके सिलेबस को लेकर, इसकी तैयारी को लेकर। देखिएगा यहाँ पर पूरी जानकारी आपके सामने है, आप पीडीएफ को देख लीजिएगा। पीडीएफ अवेलेबल मैंने करवा दिया टेलीग्राम चैनल पर, तो जो जुड़े हुए हैं वो देख लीजिएगा, जो नहीं जुड़े हुए हैं वो टेलीग्राम से जरूर से जुड़ जाए क्योंकि वहां पर सारी अपडेट आपको मिलती रहती हैं। और इससे रिगार्डेड जो भी प्रिपरेशन हम करेंगे, इससे रिगार्डेड जो भी प्रिपरेशन आपकी होगी, आपकी क्लासेस होगी, उन सबका लिंक और पीडीएफ नोट्स वहां पर आपको अवेलेबल करवाया जाएगा। ये सारे कुछ जानकारी आपके सामने है। चलिएगा यहाँ पर देखिएगा, आगे हम बात करेंगे इसके वेतनमान से रिगार्डेड कितना वेतनमान यहाँ पर मिले, मिलेगा। तो राज्य सरकार द्वारा सातवें वेतन आयोग के तहत यहाँ पर दिया जाएगा। ठीक है, लेवल वन के हिसाब से यहाँ पर पेमेंट आपको दिया जाएगा। आगे बात अपन करें तो पात्रता, यानी कौन एलिजिबल है, कौन यहाँ पर अप्लाई कर सकता है। क्वालिफिकेशन की बात यहाँ पर की जा रही है, तो क्वालिफिकेशन मैंने स्टार्टिंग में बताया, लिखा हुआ है भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से सेकेंडरी या उसके समतुल्य परीक्षा होनी चाहिए। कौन सी सर? सेकेंडरी। और सेकेंडरी बोले तो सर टेंथ पास यहाँ पर होना चाहिए, दसवीं पास कैंडिडेट यहाँ पर होना चाहिए। तो दसवीं पास कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकता है। आगे बात करें अन्य योग्यता, यहाँ पर एक हेल्थ से रिलेटेड और एक कैरेक्टर से रिलेटेड, ये भी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, दोनों सही होना चाहिए। एज की बात अगर अपन यहाँ पर करें तो एज यहाँ पर 18 से लेकर के 40 साल की बात यहाँ पर की जा रही है, 1 जनवरी 2024 तक। इसमें रिलैक्सेशन है, सभी कैटेगरीज को अलग अलग रिलैक्सेशन है, आप नीचे से देख सकते हैं, सबके लिए अलग अलग, किसी के लिए पांच साल का, दस साल का, पांच साल का, इस तरीके से रिलैक्सेशन है, आप यहाँ पर से देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। आगे बात अपन करते हैं इससे पेंशन की बात है, यहाँ पर है पेंशन, यहाँ पर साफ लिखा हुआ है, नए नियुक्त होने वाले कर्मचारियों के लिए के लिए नियमानुसार राज्य सरकार द्वारा देय पेंशन योजना लागू होगी। ये जरूर से देख लीजिएगा। विवाह पंजीकरण यहाँ पर है, आगे देख लीजिएगा, इसकी फीस जमा और ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म कब से स्टार्ट होंगे और कब तक आप फॉर्म भर सकते हैं। देखिएगा, इसकी ऑनलाइन आवेदन और फीस जमा की जो डेट यहाँ पर फिक्स है वो वो कितनी है सर, तेरह दस दो हजार तेईस से लेकर के ग्यारह ग्यारह दो हजार तेईस, यानी तेरह अक्टूबर से लेकर के ग्यारह नवंबर तक आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, फीस जमा करवा सकते हैं। यानी आपको ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए ये तारीख मेंशन रखनी है, याद रखनी है। तेरह तारीख से इसके फॉर्म स्टार्ट होने वाले हैं, ठीक है। तो आज से दो दिन बाद इसके फॉर्म स्टार्ट होंगे और पूरे लगभग एक महीने तक फॉर्म रहेंगे। तो पहले आओ पहले पाओ, जितना जल्दी हो सके उतना आप यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर दीजिएगा, क्योंकि हो सकता है साइट स्लो चले, क्योंकि साइट कभी कभार प्रॉब्लम कर जाती हैं। तो जितना जल्दी हो सके आप इसका फॉर्म फिल कर दीजिएगा। आगे बात अपन करें इसके एग्जाम से रिगार्डेड, तो सर इसका एग्जाम कब रहेगा, तो इसका एक संभावित महीना फिक्स किया है कि अप्रैल से जून महीने के अंदर, अप्रैल से जून महीने के अंदर यहाँ पर एग्जाम होने वाला है 2024 के अंदर, अप्रैल और जून। देखिएगा अभी अक्टूबर चल रहा है, अक्टूबर से गिन लो, अक्टूबर के बाद नवंबर, दिसंबर, फिर सॉरी अक्टूबर ये महीना निकल जाएगा आपका, नवंबर, दिसंबर, जनवरी और फरवरी और मार्च, ठीक है। तो एक दो तीन चार पांच, लगभग पांच से साढ़े पांच, पांच से छह महीने आपके पास हैं तैयारी के लिए। जुट जाइएगा इसकी तैयारी में। काफी इजी सा, काफी सिंपल सा एग्जाम इसका रहने वाला है। काफी अच्छी तरीके से तैयारी कीजिएगा। क्या सिलेबस है अपन आगे बात करेंगे। काफी इजी सा सब्जेक्ट है, काफी इजी से सिलेबस है और अच्छी तरीके से प्रिपरेशन आपकी हो सकती है। कंटिन्यू अपने इसी G1 Education पर बने रहेगा। यहाँ पर आपको इससे रिगार्डेड सारी क्लासेस अवेलेबल करवाई जाएगी, सारा मैटर अवेलेबल करवाया जाएगा, जितना भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है वो आपको सोल्व करवाई जाएंगे इसी प्लेटफॉर्म पर, तो इससे जुड़े रहिएगा। आगे बात अपन करें इसका प्रवेश पत्र एडमिट कार्ड की अगर बात करें तो संभावित जो तिथि है यहाँ पर, संभावित जो तारीख है परीक्षा की, उससे पहले ही आपको यहाँ पर सूचना कर दी जाएगी। उसके आधार पर यहाँ पर।
एडमिट कार्ड जारी होंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से आवेदन फॉर्म, आवेदन कैसे करोगे आप, फॉर्म कैसे भरोगे, वो सारी चीजें मैंने आपको बता दी। सब कुछ एसएसओ आईडी पर होगा। वेबसाइट आपके सामने यहाँ पर है W W W dot R S M S S B dot Rajasthan dot G O V dot in, ये वेबसाइट है। इस पे जाकर आप इससे रिगार्डेड सारी चीजें देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। आगे हम बात करेंगे इससे रिगार्डेड काफी बड़ी अपडेट, काफी बड़ी और काफी इंपॉर्टेंट जानकारी। ठीक है, देखिएगा एक और बात यहाँ पर है, आप फॉर्म जो अप्लाई करोगे, ऑनलाइन जो फॉर्म आप अप्लाई करोगे, उसमें फॉर्म अप्लाई करते समय आपको ध्यान देना है कि कोई चीज गलत तो नहीं होगी, कोई डिटेल आपकी गलत तो नहीं होगी। अगर हो जाती है तो फिर भी आपको टेंशन करने की जरूरत नहीं है, आपको उसके लिए टाइम दिया जाएगा, लेकिन उसके लिए आपको फीस देनी पड़ेगी तीन सौ रुपये करेक्शन के लिए। लेकिन ये करेक्शन करना ही ना पड़े ऐसा काम आप करो तो थोड़ा इसको फॉर्म को ध्यान से देखिएगा और श्याम ध्यान से भरिएगा। चलिएगा आगे बात हम करते हैं। तो अब हम बेसिकली ज्यादा बात नहीं करेंगे, हम डायरेक्ट पॉइंट पे आते हैं इसके सिलेबस के ऊपर, इसके पेपर के ऊपर। पेपर कैसा रहने वाला है, पेपर में क्या रहने वाला है, पेपर के अंदर क्वेश्चन क्या आने वाले हैं, वो हम बात करते हैं। देखिएगा परीक्षा की स्कीम और पाठ्यक्रम यहाँ पर है। पशु परिचर के पदों पर जो भर्ती आई है उसके अंदर पेपर के दो सेक्शन होंगे। पेपर के भाग कितने होंगे सर? दो भाग होंगे पेपर के। ठीक है, पेपर को कितने भागों में बांटा जाएगा सर? दो भागों में बटा हुआ रहेगा पेपर। कैसे कैसे? एक तो भाग अ रहेगा, दूसरा भाग ब रहेगा। अ भाग के जो क्वेश्चन रहेंगे सर 105 प्रश्न रहेंगे। कितने? 105 प्रश्न वहां पर रहेंगे। ठीक है, टोटल पेपर रहने वाला है सर 150 का, 150 क्वेश्चंस यहाँ पर रहेंगे। एक क्वेश्चन का एक मार्क्स यहाँ पर रहेगा। टोटल मार्क्स हो गए सर डेढ़ सौ, वन फिफ्टी यहाँ पर हो गया। तो अ जो सेक्शन होगा, पहला जो सेक्शन होगा उसके 105 क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे। कितने सर? 105 क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे। और कितने नंबर के? 105 नंबर के होंगे सर। उसके बाद जो भाग ब है उसके 45 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, 45 नंबर के होंगे। टोटल कितने हो गए सर? 150, 150 क्वेश्चन हो गए और 150 नंबर के हो गए। टोटल समय आपको दिया जाएगा सर तीन घंटे। तीन घंटे में आपको पेपर को सोल्व करना होगा। आगे बात यहाँ पर लिखा हुआ है, पाठ्यक्रम के अनुसार समय अंक को बहुविकल्पीय यानी वस्तुनिष्ठ प्रकार से यहाँ पर क्वेश्चन रहेंगे। 150 150 अधिकतम पूर्णांक यहाँ पर रहेगा। एक सही पर, सही क्वेश्चन पर आपको एक नंबर मिलेगा और गलत क्वेश्चन पर, गलत क्वेश्चन पर आपको एक बटा चार काटा जाएगा। यानी कहे तो एक इंटू एक बटे चार लगभग हम कहें तो देख लीजिएगा आप जीरो पॉइंट पच्चीस नंबर आपके काटे जाएंगे, जीरो पॉइंट पच्चीस मार्क्स आपके काटे जाएंगे एक गलत होने पर। न्यूनतम यहाँ पर अंक लाना जरूरी है, कितना सर? फोर्टी परसेंट, चालीस परसेंट यहाँ पर कम से कम आपको नंबर लाने जरूरी हैं, तभी जाकर आपका नंबर यहाँ पर आएगा। परीक्षा का जो मानक स्तर रहेगा वो सेकेंडरी लेवल का रहेगा, यानी सारे जो क्वेश्चन पेपर पे क्वेश्चन रहेंगे वो दसवीं पास तक रहेंगे, यानी दसवीं के लेवल पर जितना क्वेश्चन पेपर रहता है, जितने क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे क्वेश्चंस रहेंगे। यानी लेवल ना तो ज्यादा हाई जाएगा ना ज्यादा लो जाएगा, यानी ज्यादा हाई लेवल से आपको नहीं पढ़ना है, केवल टेंथ को बेस मानते हुए आपको पढ़ना है। बेसिकली हम कहे तो दसवीं की बात अपन कर रहे हैं तो फिफ्थ से लेकर टेंथ की जितनी भी बुक्स होती हैं, चाहे वो साइंस से रिगार्डेड हो, चाहे वो मैथ से रिगार्डेड हो, चाहे वो एसएसटी से रिगार्डेड हो, ये आपको पढ़ लेनी है, क्योंकि आपका पेपर इन्हीं से ही सेट होने वाला है। जो कि अपन आगे बात करते हैं। देखिएगा पहले जो क्वेश्चन पेपर के अंदर पहला भाग रहेगा, पहला भाग कौन सा रहेगा सर? ए भाग रहेगा, और ए भाग जो रहेगा वो सेवेंटी परसेंट पोर्शन कवर करेगा, सेवेंटी परसेंट पोर्शन कवर करेगा। कितने क्वेश्चन रहेंगे सर? एक सौ पांच क्वेश्चन, एक सौ पांच नंबर के। क्या क्या रहने वाला है सर इसके अंदर? सर इसके अंदर आपको आने वाला है राजस्थान राज्य के, इसके अंदर आने वाला है राजस्थान से संबंधित, देखिएगा माध्यमिक स्तर पर सामान्य ज्ञान, जिसमें दैनिक रसायन आएगा, गणित आएगा, सामाजिक अध्ययन आ जाएगा, भूगोल, हिस्ट्री, संस्कृति, कला और समसामयिक विषय समावेश, ये सारे रहेंगे। यानी बेसिक देखिएगा दसवीं के अंदर, दसवीं तक आपने जो भी पढ़ा है, दैनिक गणित से रिगार्डेड, दैनिक विज्ञान से रिगार्डेड, सामाजिक अध्ययन से रिगार्डेड, भूगोल, इन सबसे क्वेश्चन आएंगे और सबसे बड़ा पोर्शन है। कुल मिलाकर आप इन चीजों को पढ़ लेते हैं तो ये मान के चलेगा आपका सिलेक्शन इन्हीं से ही हो जाएगा। अब हम बात करें नीचे के पोर्शन से, यानी ब भाग से, और भाग नंबर ब में देखेगा।
तीस परसेंट कवर करेगा, थर्टी परसेंट पैंतालीस क्वेश्चन आएंगे और पैंतालीस नंबर के होंगे। और इसके अंदर आएंगे पशुओं से संबंधित सारी जानकारी, पशुओं में क्या होता है क्या नहीं होता है, पशुओं की नस्लें कौन कौन सी हैं, उनमें कृत्रिम गर्भधारण, बंध्याकरण, संकरण, प्रजनन, उसके अलावा काफी जो पशु से संबंधित जो भी टॉपिक है वो सारे इसके अंदर, कुक्कुट प्रबंधन, उनके अपशिष्ट का निपटारण, संतुलित आहार, फसलें, फसलें जो चारागृह होता है उनसे रिगार्डेड, पशुओं के टीकाकरण, पशुधन प्रचार, उनका कैलेंडर, मतलब पशुओं से संबंधित जो भी जो भी टॉपिक है वो इस ब वाले भाग के अंदर आएंगे, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो देखिएगा आपका टोटल पेपर 150 नंबर का रहेगा, जिसमें 105 नंबर का आपका जो जनरल क्वेश्चंस रहेंगे। कितने सर? जनरल क्वेश्चंस रहेंगे जो कि आपके एग्जाम में अभी तक आपने पढ़े दसवीं के अंदर, दसवीं तक जो भी पढ़े वो सारे आएंगे। और उसके बाद एनिमल से रिगार्डेड जो कुछ हैं 45 क्वेश्चन वो उसके आएंगे। तो उम्मीद करते हैं ये सारा कुछ आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी इसकी इससे रिगार्डेड जो इम्पोर्टेंट जानकारी आपको चाहिए तो वेबसाइट आपके सामने है, आप इससे जाकर देख सकते हैं और समझ सकते हैं। तो ये जानकारी आपको समझ में आ गई होगी, ऐसी हम उम्मीद करते हैं। अब इससे रिगार्डेड एमसीक्यू, इससे रिगार्डेड इंपॉर्टेंट क्लासेस आपको डेली यहाँ पर G1 Education के इसी प्लेटफॉर्म पर आपको मिलेगी। तो इस चैनल पर जुड़े रहेगा ताकि आपको ये classes daily up to date मिलती रहे। जो भी पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको इससे रिगार्डेड कंप्लीट जानकारी मिलती रहे, अपडेट मिलती रहे, इसकी डेली क्लासेस आपको मिलती रहे। बाकी इसके लिए इतना ही, आज के लिए इतना ही। मिलेंगे अपन कल की क्लास के अंदर, जिसके अंदर अपन बात करेंगे इससे रिगार्डेड सिलेबस से रिगार्डेड इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की।